आज मैं आप लोगो के लिए lemon rice की recipe लेकर आएं हूं इसे बनाना बहुती असान है इसे बनाने के लिए आप कोई भी चावल ही उज़ कर सकते हो कोई जरूरी नहीं कि बासमाती चावल ही करें Hello friends आप लोगो का मेरे चैनल में स्वागत है मैं आज आप लोगों के लिए lemon dice की recipe लेके आई हूँ तो चलिए फिर मैंने एक बावल में पका हुआ चाबल ले लिया है आप देख सकते हो तो चलिए फिर lemon dice बनाने की तयारी कर लेते हैं इधर मैंने गैस पे पैन चरहा दिया है पैन में अब डालेंगे तेल तो चलिए फिर तेल डालके इसको गर्म होने देंगे तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एट कर देंगे आदा छोटा चमच राई तो चलिए फिर अब हम इसमें राई एट कर देते हैं राई डालने के साथ एट कर देंगे आधा छोटा चमत जीरा साथ में आट करेंगे दो चुटकी हिंग, हिंग डालके उसके बाद हम इसमें दो सुखा लाल मिर्च आट कर देंगे आप देख सकते हो हमने इसमें हिंग एट कर दिया है अब डाल देंगे दो सुखलाल में इन सभी चीजों को डाल के हलका पकने देंगे साथ में एट करेंगे दो छोटा चमच चना डाल तो चलिए फिर इसमें हम चना डाल एट कर देते हैं चाना दाल डालने के बाद उसमें एड़ कर देंगे 2 चमत उरद की डाल उरद डाल डाल दिया हमने, अब साथ में एड़ कर दिया हमने 2-3 चमत मुंग फली इन सभी चीजों को डाल के अच्छे तरीके से धीमी आज पर पका लेंगे एक दो बार चलाने के बाद हमने इसमें एड़ कर दिया है काजू काजू डालके भी इसको अच्छे तरीके से मिलाते हुए भूल लेंगे आप देख सकते हो इसका कलर सभी चीज का चेंज हो चुका है अब हम इसमें एड़ कर देंगे 10-12 करीपत्ता करीपत्ता भी हमने एड़ कर दिया साथ में इसमें थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अध्रक हमने एड़ कर दिया है अब डालेंगे चावल चावल डाल दिया हमने चावल डालके इसको हलका मिला लेंगे अब हम इसमें आइड कर देंगे आधा चोटा चमच हल्दी पाउडर हल्दी पाउडर हमने आइड कर दिया है साथ में आइड कर देंगे दो-तीन हरी मिर्च को हमने लंबा-लंबा कट कर लिया है वह हरी मिर्च इसमें आइड कर दे रहा है ये लेमन डाइस जटपट से बन के त्यार हो जाता है लेमन डाइस साथ इंडियन डेस भी है ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप लोग इसे एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के ट्राइ करिएगा आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा चलिए अब हम इसमें एड कर देते हैं दो चमस निम्बू का रस तो चलिए फिर इसमें हम निम्बू का रस एड कर देते हैं निम्बू के रस डालके इसको मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हो अब हमने इसमें निम्बू का रस एड कर दिया है निंबू के रफ को डाल के इसको अच्छे तरीके से mix कर देंगे और gas के flame को बंद कर देंगे साथ में हम इसमें add कर देंगे थोड़ा सा तो तीन चुटकी चीनी तो चलिए फिर इसमें चीनी add कर देते हैं चीनी optional है अगर आप डालना चाहें तो डालें नहीं तो कोई बात नहीं लेवन डाइस खाने में बेहदी लाजवाब लगता है इसको अच्छे तरीके फिर चारो तरफ से घुमाते हुए मिक्स कर ले आप देख सकते हो कितना खिला खिला ये लेवन डाइस बनके त्यार हुआ है लेवन डाइस खाने में बहुत ही अच्छा लगता है आप लोग एक बारी से बना के जरू ट्राइ करिएगा आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा यह बचे हुए चाबल से भी आप बना सकते हो और उसे भी चाबल आपके पास अगर पका हुआ है तो आप उसे भी बना सकते हो एक खाने में बहुत ही अच्छा लगता है मैंने इसे हरा धनिया से गार्निस कर दिया है अब उसको फटा फट से गर्मा गरम सर्व कर लेंगे रायते के साथ तो आप लोग भी इस लेवन डाइस को बनाईए और खाईए अगर आप लोग कोई रेश्पी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर फे जरूर सस्क्राइब करें लाइक करें ज्यादा फे ज्यादा सेयर करें थैंक्यू